नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel I S P S S academy में और पॉइंटर बुक की सीरीज में एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है। तो पिछले चैप्टर में जो है हमारा, पिछले वीडियो में जो हमारा चैप्टर चल रहा था तो वो प्रदूषण से रिलेटेड जो है हम लोग क्वेश्चन देख रहे थे। तो चैप्टर बड़ा होने के कारण जो है हम लोगों ने एक वीडियो में उसको कवर नहीं कर पाया था, तो इसलिए मुझे दो वीडियो बनाने पड़े। तो उसका जो छूटा हुआ पार्ट था तो आज हम लोग कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। अधिक अम्लता के कारण जो है अम्ल वर्षा के हाइड्रोजन आयन एवं मृदा के पोषण धनायन के बीच आदान प्रदान होता है और इसके फलस्वरूप पोषक तत्वों का निक्षालन, इसको लीचिंग बोलते हैं, हो जाता है एवं समाप्त हो जाती है। तो इससे क्या समाप्त हो जाती है? मृदा की उर्वरता समाप्त हो जाती है। किसके कारण? अम्ल वर्षा के कारण। अम्ल वर्षा में वे प्रदूषक जो वर्षा जल एवं हिम को प्रदूषित करते हैं, तो वो कौन-कौन से प्रदूषित होते हैं, प्रदूषक होते हैं? तो होते हैं सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड। अम्ल वर्षा होती है तो बादल के जल एवं सल्फर डाइऑक्साइड जो है उसके प्रदूषकों के मध्य प्रतिक्रिया के फलस्वरूप अम्ल वर्षा होती है। शंकुधारी वृक्षों के घने कैनोपी में पत्तियों के भूरे रंग के लिए उत्तरदायी होता है कौन? अम्ल वर्षा का निक्षेप। अम्ल वर्षा से कम हो जाता है, क्या हो जाता है? मृदा का पीएच मान जो होता है वो अम्ल वर्षा के कारण कम हो जाता है। अम्ल वर्षा जहरीली धातुओं को उनके प्राकृतिक रासायनिक योगों, यौगिकों से टूटने में मदद करती है और ये धातु पीने योग्य जल एवं मृदा में प्रवेश कर दुष्प्रभाव डालती है। तो किस पर डालती है? बच्चों, बच्चों के जो तंत्रिका तंत्र होता है उस पर प्रभाव डालती है। वर्षा के पानी में घुलने से वर्षा का पानी अम्लीय हो जाता है, तो किसके कारण हो जाता है? सल्फर डाइऑक्साइड जब पानी में घुलता है तो अम्लीय हो जाता है। एक वायु प्रदूषक गैस है और जीवाश्म ईंधन के ज्वलन स्वरूप उत्पन्न होती है, तो ये कौन सी है? Sulphur dioxide. वायु प्रदूषण से संबंधित नहीं है, तो यूट्रोफिकेशन क्वेश्चन के हिसाब से वायु प्रदूषण से संबंधित नहीं था। जल में जब जैविक तथा अजैविक दोनों प्रकार के पोषक तत्वों की वृद्धि हो जाती है तो इस घटना को क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है सुपोषण। सुपोषण से जो क्या होता है कि जल में घुलित ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है। अत्यधिक पोषकों की उपस्थिति में शैवालों का विकास तेजी से होने लगता है, तो इसे क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं शैवाल ब्लूम, यानी कि एल्गल ब्लूम। एस्बेस्टस फाइबर से घिरे वातावरण में ज़्यादा देर तक रहने से क्या हो जाता है? एस्बेस्टस हो जाता है, एस्बेस्टोसिस हो जाता है। फ्लाई ऐश एक प्रदूषक दहन उत्पाद है जो जलाने से प्राप्त होता है। ये कोयला पत्थर जलाने से प्राप्त होता है। कोल के दहन से उत्पन्न प्रदूषक कौन सा है? Fly ash. कोयला आधारित ताप विद्युत घरों में, ताप विद्युत घरों से उत्पन्न होने वाले इस सूक्ष्म पाउडर से जीवों में क्या हो जाता है? श्वसन संबंधी रोग हो जाता है।
जिसे वायु में मिलाने, मिलने से रोकने के लिए इलेक्ट्रोस्टैटिक अवक्षेपक या अन्य कण निस्यंदन उपकरणों का प्रयोग होता है तो फ्लाई ऐश का। ग्रीन ग्रीन मफलर तो ग्रीन मफलर किससे संबंधित है? ध्वनि प्रदूषण से। विशालकाय हरे पौधे अधिक ध्वनि प्रदूषण वाले क्षेत्रों में रोपित किए जाते हैं क्योंकि उनमें ध्वनि तरंगों को अवशोषित करने की क्षमता होती है। तो ध्वनि प्रदूषण को नियंत्रित करने वाले ये हरे क्या कहलाते हैं? तो इनको ग्रीन मफलर कहा जाता है। भोपाल गैस त्रासदी की घटना कब हुई थी? तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को। और किस गैस के कारण? मिथाइल आइसोसाइनेट, जिसको मिक मिक बोला जाता है, इसके रिसाव के कारण। भोपाल में यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री से जो गैस रिस गई थी उसका क्या नाम था? Missile, methyl isocyanate. Bhopal gas त्रासदी में जिस गैस के रिसने पर बड़े पैमाने पर मृत्यु हुई थी तो एमआईसी। भोपाल गैस त्रासदी से संबंधित यौगिक, देखिए वही क्वेश्चन बार बार रिपीट हुआ है, इसको याद रखिए, क्वेश्चन आने की संभावना हमेशा बनी रहती है इससे। पॉलीथीन की थैलियों को नष्ट किया जा सकता है क्योंकि वे बनी होती है किसकी? पॉलीमर की बनी होती है, इसलिए उनको नष्ट नहीं किया जा सकता क्योंकि वो पॉलीमर से बनी होती हैं। मूलतः कार्बन एवं हाइड्रोजन के अणुओं से मिल, अणुओं के मिलने से बना होता है यह ethylene C two H four का पॉलीमर यानी कि बहुलक होता है। तो किसकी बात कर रहा है? पॉलीथीन की। स्टेटमेंट दी गई थी तो इसमें पहचानना था किसके बारे में चर्चा हुई। तो इसकी खोज उन्नीस सौ तिरपन में इटली के रसायन रसायन शास्त्री गिलियो नत्ता और कार्ल जिगलर जो कि जर्मनी के थे, उन्होंने की थी। इन्होंने सर्वप्रथम देखा कि कार्बन एवं हाइड्रोजन के कण जो है आपस में मिलकर एक श्रृंखला बनाते हैं तथा एकल बंध एवं द्विबंध के रूप में स्थापित हो जाते हैं। इस खोज के लिए गिलियो नत्ता एवं कार्ल जिगलर को उन्नीस सौ तिरसठ में रसायन का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो ये किसकी चर्चा हो रही है? पॉलीथीन की। भारत के सबसे बड़े चरखे के संदर्भ में सही कथन, देखिए कोई क्वेश्चन करंट अफेयर का था, पूछा गया था। तो इसका उद्घाटन नोएडा में हुआ था और यह उपयोग हेतु प्लास्टिक कचरे से बना था। तो करंट अफेयर का क्वेश्चन था जो अब आपके लिए महत्वपूर्ण नहीं रह गया है। वस्तु जो जीवाणुओं से नष्ट नहीं होती, प्लास्टिक। जैव निम्नीकरण है, रबड़ जो है जैव निम्नीकरण है। वे पदार्थ जो जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित हो जाते हैं वो क्या कहलाते हैं? वो कहलाते हैं जैव निम्नीकरण। लकड़ी का टुकड़ा, चमड़े का जूता, कपड़ा, प्लास्टिक का थैला में से कौन क्षय होने में सबसे अधिक समय लगाएगा? तो उन प्लास्टिक का थैला नष्ट होने में सबसे अधिक समय लगाएगा। वायु प्रदूषण के जैविक सूचक का क्या सूचक का कार्य कौन करता है? लाइकेन करते हैं। शैवाल तथा कवक के द्वारा क्या होता है? लाइकेन का निर्माण। वायु प्रदूषण का सबसे अधिक प्रभाव लाइकेन पर पड़ता है क्योंकि ये होते हैं संवेदनशील।
प्रदूषण संकेतक पौधा है तो लाइकेन होता है। लाइकेन सबसे अच्छे किसके सूचक हैं? वायु प्रदूषण के। वायु प्रदूषण के जैविक सूचक का प्रसिद्ध उदाहरण कौन है? लाइकेन। जैविक ऑक्सीकरण आवश्यकता जिसको बीओडी बोलते हैं, एक प्रकार का प्रदूषण सूचकांक है। किसके लिए? जलीय वातावरण के लिए। बीओडी का अधिक होना क्या दर्शाता है? कि जल के संक्रमित होने को यह दर्शाता है। कार्बनिक अपशिष्ट जैसे सीवेज की मात्रा बढ़ने से अपघटन की दर बढ़ जाती है तथा O2 का उपयोग भी इसी के साथ साथ बढ़ जाता है। इसके फलस्वरूप किसकी मात्रा घट जाती है? तो घुली ऑक्सीजन होती है, उसकी मात्रा घट जाती है, डिजॉल्व ऑक्सीजन की। कुछ ही सहनशील प्रजातियों के जीव तथा कुछ कीटों के डिंब ही बहुत अधिक प्रदूषित तथा कम डीओ वाले जल में जीवित रह सकते हैं। तो जैसे इनको बोला जाता है एनेलीड। जिस जलाशय के डीओ का मान 8.0 mgl negative से हो नीचे हो जाता है उसे रखा जाता है संक्रमित जल श्रेणी में। किसी जल में बीओडी की अधिकता संकेत देती है कि उसका जल जो है सीवेज से प्रदूषित हो रहा है। नदी के जल प्रदूषण के निर्धारण के लिए खुली हुई मात्रा मापी जाती है, तो इसमें किसकी माप की जाती है? ऑक्सीजन की। जैव उपचारण बायो रेमिडिएशन से तात्पर्य क्या है कि जीवों द्वारा पर्यावरण से विषैले पदार्थों का निष्कासन, तो जैव उपकरण का मतलब ये होता है। इसके द्वारा इसके द्वारा किसी विशेष स्थान पर पर्यावरणीय प्रदूषकों के हानिकारक प्रभाव को समाप्त किया जा सकता है। यह जैव रासायनिक चक्र के माध्यम से कार्य करता है, तो ये जो है जैव उपचारण की बात करता है। जैवोपचार यदि प्रदूषण प्रभावित क्षेत्र में किया जाता है तो इसे क्या कहा जाता है? स्वस्थानीय जैवोपचार। यदि प्रदूषित पदार्थ को किसी अन्य जगह पर ले जाकर इसकी तकनीक का प्रयोग किया जाता है तो इसे बाह्य स्थानीय जैवोपचार कहा जाता है। प्रदूषकों को जड़ों व पत्तियों में संग्रहित कर जैवोपचार की क्रिया करना क्या कहलाता है? फाइटो निष्कर्षण। जल प्रदूषक नहीं है तो सल्फर डाइऑक्साइड जो है जल प्रदूषक नहीं है। आर्सेनिक द्वारा जल प्रदूषण सर्वाधिक कहाँ पर हुआ है? पश्चिम बंगाल में। गंगा, भारत के गंगा ब्रह्मपुत्र के मैदानी इलाकों तथा बांग्लादेश के पद्मा मेघना के मैदानी इलाकों में भूमिगत जल अत्यधिक दूषित हुआ है। किसके कारण? आर्सेनिक प्रदूषण के कारण। भारत के सात राज्यों पश्चिम बंगाल, झारखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश, असम, मणिपुर, छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव में भूमिगत जल अत्यधिक प्रभावित हुआ है। किसके कारण? आर्सेनिक प्रदूषण के कारण। भूजल में आर्सेनिक की अनुमेय सीमा कितनी दी गई है? तो 10 माइक्रोम जो है प्रति लीटर दी गई है। चेरनोबिल दुर्घटना का संबंध किससे? नाभिकीय दुर्घटना से। वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, ऊष्मीय प्रदूषण तथा ध्वनि प्रदूषण में से नाभिकीय ऊर्जा का प्रयोग प्राय उपयोग प्राय कारक होता है तो ऊष्मीय प्रदूषण का। रूस में चेरनोबिल स्थित परमाणु केंद्र में नाभिकीय दुर्घटना कब हुई थी? ये हुई थी 26 अप्रैल 1986 को। विघटित होते रेडियो एक्टिव न्यूक्लियाइड्स से उत्पन्न होने वाला विकिरण स्रोत क्या है? रेडियो एक्टिव प्रदूषण। विकिरण के प्रभाव से जीवों के आनुवंशिक गुणों पर प्रभाव पड़ता है, हानिकारक प्रभाव पड़ता है इससे।
जैवीय रूप से अपघटित मल जो है वो जैविक रूप से अपघटित होता है। स्वचालित वाहन निर्वातक का सबसे अभिशालु धातु प्रदूषक क्या है? तो लेड जो है स्वचालित वाहन से सबसे ज़्यादा ही प्रदूषक है। स्वचालित वाहनों में एंटी नॉकिंग एजेंट के रूप में प्रयोग किया जाता है किसका? लेड का, यानी सीसे का। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, मस्तिष्क, पाचन तंत्र इत्यादि प्रभावित होते हैं लेड के कारण। पेयजल में कैडमियम की अधिकता से कौन सा रोग हो जाता है? इसको इटाई इटाई रोग हो जाता है। पारा यानी मरकरी युक्त जल पीने से हो जाता है मिनीमाटा रोग। वर्ष उन्नीस सौ सतासी से इस अधिनियम में ध्वनि प्रदूषण को भी शामिल कर लिया गया है। तो किसको? वायु प्रदूषण एवं नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी के तहत। देखिए ये अगला क्वेश्चन करंट अफेयर का है, तो इसको स्किप कर दे रहे हैं यहाँ पे, और ये भी क्वेश्चन करंट अफेयर का है। अगला देखते हैं कि अपने प्रदूषकों के कारण जैविक मरुस्थल कौन कहलाता है? दामोदर नदी। यमुना, गोमती, सई और तमसा में कौन सी उत्तर प्रदेश की नदियां पर्यावरण प्रदूषण के कारण जैविक आपदा घोषित की गई? तो यमुना और गोमती। सरसों के बीज के अपमिश्रक के रूप में सामान्यतः निम्नलिखित में से किसका प्रयोग होता है? आर्जीमोन का प्रयोग होता है। तो जो सरसों का तेल जो निकाला जाता है तो उसमें सरसों के साथ आर्जीमोन के बीज मिला दिए जाते हैं, तो कहीं ना कहीं इससे जो है मिलावट हो जाती है इसको मिलाने से। आर्जीमोन मैक्सिकाना जो है मैक्सिको में पाई जाने वाली पोस्ते की एक प्रजाति है। सरसों के तेल में इसकी मिलावट से जो महामारी फैल सकती है तो उसको बोलते हैं ड्रॉप्सी। भारत के समुद्री जल में हानिकारक शैवाल प्रस्फुटन में हो रही वृद्धि पर चिंता व्यक्त की गई है। इस समृद्धि का के का के क्या प्रभाव के कारक तत्व हो सकते हैं? तो इसका क्या हो सकता है कि ज्वार नदमुख से पोषक, पोषकों का प्रस्राव हो सकता है, मानसून में भूमि से जल प्रवाह और समुद्रों में उत्प्रवाह हो सकता है। एशियाई भूरा बादल, एशियाई ब्राउन जो है क्लाउड 2002 अधिकांशतः फैला था कहाँ पर? दक्षिण एशिया में फैला था। एशियाई ब्राउन क्लाउड या एशियाई भूरा बादल उत्पन्न करता है किसको? वायु प्रदूषण के कारण जो है ये उत्पन्न हुआ था। कथन देखते हैं कि जाड़े की ऋतु में दिल्ली में वायु प्रदूषण उच्च स्तर का रहता है और कारण क्या है कि मोटर गाड़ियों में दहन प्रक्रिया जाड़े में बढ़ जाती है। तो ऐसा नहीं है कि जाड़े में बढ़ जाती है, वो तो हर ही मौसम में गाड़ियाँ चलती हैं, तो ये तो सही है, लेकिन आर गलत है। एक रंगहीन गंधहीन रेडियो एक्टिव अक्रिय गैस है, तो ये बात हो रही है रेडान की। फेफड़े का कैंसर तथा रक्त कैंसर होने की संभावना होती है रेडान गैस के द्वारा। घरेलू गतिविधियों के कारण उत्पन्न होने वाले वायु प्रदूषण को क्या कहा जाता है? घरेलू वायु प्रदूषण।
डब्ल्यू एच ओ के अनुसार प्रतिवर्ष लाखों लोगों की मृत्यु होती है घरेलू वायु प्रदूषण के कारण। सिगरेट के धुएं में मुख्य प्रदूषक है कौन? कार्बन मोनोऑक्साइड व बेंजीन। शरीर में श्वास अथवा खाने से पहुंचा सीसा लेड स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। पेट्रोल में सीसे का प्रयोग प्रतिबंधित होने के बाद से अब सीसे की विषाक्तता उत्पन्न करने वाले स्रोत कौन से हैं? प्रगलन इकाइयाँ एवं पेंट। घरों में पुताई के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले पेंट में असुरक्षित स्तर तक हो सकती है किसकी? सीसे की मात्रा होती है। जो हमारे यहाँ पर पुताई होती है घरों में, तो उस पेंट में सीसे की मात्रा अधिक होती है। मनुष्य के केंद्रीय तंत्रिका तंत्र और मस्तिष्क को नुकसान पहुँचा सकता है। सीसे की अधिक मात्रा जो है नुकसान पहुँचा सकती है। मैचिंग का क्वेश्चन था, देख लेते हैं कि वायु प्रदूषक दिए गए और इनसे प्रभावित अंग। तो एस्बेस्टस धूल से फेफड़ा प्रभावित होता है, सीसे से मस्तिष्क प्रभावित, पारे से उदर प्रभावित होता है। एस्बेस्टस जहरीला पदार्थ है, इसकी धूल से क्या हो सकता है? फेफड़े का कैंसर। पारे की विषाक्तता से उत्पन्न होती है उदर संबंधी समस्याएं। चलिए फिर से क्वेश्चन क्वेश्चन जो है मैचिंग वाला है। कार्बन मोनोऑक्साइड से लीवर एवं किडनी को क्षति होती है, नाइट्रोजन के ऑक्साइड से कैंसर हो सकता है, धूल के कण से श्वास संबंधी रोग हो सकता है, सीसे से केंद्रीय नर्वस सिस्टम प्रभावित होता है, रक्त में घुलकर कोशीय कोशिकीय श्वसन को बाधित करती है तथा यह हृदय हृदय को क्षति पहुंचाती है। तो कौन सी गैस करती है? कार्बन मोनोऑक्साइड। मानव शरीर में कैंसर उत्पन्न कर सकती है, नाइट्रोजन की ऑक्साइड जो है कैंसर उत्पन्न कर सकते हैं। भारत में इस्पात उद्योग द्वारा मुक्त किए जाने वाले महत्वपूर्ण प्रदूषकों में चारों ही शामिल हैं। कौन कौन से? कार्बन मोनोऑक्साइड, सल्फर के ऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड तथा कार्बन डाइऑक्साइड। मैचिंग वाला क्वेश्चन देख लेते हैं कि अम्ल वर्षा जो है इसमें सल्फर डाइऑक्साइड होता है। प्रकाश रासायनिक धुंध में असंतृप्त हाइड्रोकार्बन होते हैं। हीमोग्लोबिन के साथ संयोजन कौन कर सकता है? Carbon monoxide. ओजोन परत का क्षरण किससे संबंधित है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन से। अम्ल वर्षा को कहा जाता है झील की कातिल, लेक किलर जो है अम्ल वर्षा को कहा जाता है। चीन, जापान, नॉर्वे तथा संयुक्त राज्य अमेरिका में से जिस देश में सर्वाधिक अम्लीय वर्षा होती है कहाँ होती है? नॉर्वे में। उत्सर्जन ऊष्मीय शक्ति संयंत्रों में कोयला दहन से उत्सर्जित होता है क्या? कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड और सल्फर के ऑक्साइड। ईंधन के रूप में कोयले का उपयोग करने वाले शक्ति संयंत्रों से प्राप्त फ्लाई एश के संदर्भ में सही कथन, तो जो सही कथन है दिए हुए हैं, चलिए हम लोग देखते हैं। तो इस फ्लाई एश से क्या क्या हो सकता है? फ्लाई एश के उपयोग से भवन निर्माण हो सकता है, ईंटों के उत्पादन में भी इसका इस्तेमाल हो सकता है, और फ्लाई एश का उपयोग कंक्रीट के कुछ पोर्टलैंड सीमेंट के अंश के स्थानापन्न रिप्लेसमेंट के रूप में भी प्रयोग किया जा सकता है। कोयला आधारित विद्युत संयंत्रों से विद्युत उत्पादन के फलस्वरूप उपोत्पाद के रूप में प्राप्त होती है क्या? Fly ash. यह सूक्ष्म, देखिए, यह सूक्ष्म पाउडर होता है जो वायु के साथ दूर तक यात्रा करता है। इसमें सीसा, आर्सेनिक, कॉपर जैसी जहरीली भारी धातुएं होती हैं। तो किसकी चर्चा हो रही है? फ्लाई एश की।
अनाजों और तिलहनों के अनुपयुक्त रखरखाव और भंडारण के परिणाम स्वरूप आविषों का उत्पादन होता है, जिन्हें एफ्लाटॉक्सिन के नाम से जाना जाना जाता है, जो सामान्यतः भोजन बनाने की आम विधि द्वारा नष्ट नहीं होते, जिसके द्वारा उत्पादित होते हैं वह है क्या? फफूंदी। मुख्यतः एस्पर्जिल एस्पर्जिलस फ्लेवस के द्वारा उत्पन्न होता है क्या? एफ्लाटॉक्सिन। एफ्लाटॉक्सिन में एक कैंसरजनक पदार्थ होता है जो उत्पन्न करता है क्या? यकृत का कैंसर उत्पन्न करता है। वायु प्रदूषण की रोकथाम की एक यंत्रीय विधि नहीं है। साइक्लोन डिवाइडर जो है वायु प्रदूषण के रोकथाम की एक विधि नहीं है। कारखानों की चिमनियों से निःसृत धुएँ तथा कालिख के साथ मिश्रित कणिकीय पदार्थों को अलग करने के लिए प्रयोग किए जाने वाले विशिष्ट फिल्टर को क्या बोलते हैं? Bag filter. रेडियोधर्मी प्रदूषण से संबंधित सही कथन देख लेते हैं कि यह पशुओं में आनुवंशिक परिवर्तन लाता है, ठीक है। यह रक्त संचार में व्यवधान पैदा करता है, बिल्कुल सही। रक्त यह कैंसर पैदा कर सकता है, ये भी सही है, तीनों ही ऑप्शन ठीक है। अगला देखते हैं कि यह तेलीय पंख तथा बिखरे हुए तेल के उपचारित पारिस्थितिकी अनुकूल विकसित प्रौद्योगिकी है, तो इसको क्या बोलते हैं? ऑयल जैपर। हाँ, अगला देखते हैं कि ऑयल जेपर एक बैक्टीरिया संकाय है, तो क्या है? एक बैक्टीरिया संकाय है। यह पाँच बैक्टीरिया को मिलाकर विकसित किया गया है। इनमें उपस्थित बैक्टीरिया तेल में मौजूद हाइड्रोकार्बन यौगिकों को अपना भोजन बनाते हैं तथा उनको परिवर्तित कर देते हैं हानिकारक सी ओ टू एवं जल में, वो हानि रहित सी ओ टू एवं जल में परिवर्तित करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? लंदन में। तो ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछे जाने की संभावना बनी रहती है। अगला स्टेटमेंट देखते हैं कि यह संयुक्त राष्ट्र संघ की विशेष एजेंसी है जिस पर अंतर्राष्ट्रीय नौवहन के सुरक्षा सुधार संबंधी उपाय करने और पोतों से होने वाले समुद्री प्रदूषण की रोकथाम के लिए जिम्मेदारी है। यह संस्था उत्तरदायी और मुआवजा से संबंधित वैधानिक मामलों को देखने के अलावा अंतर्राष्ट्रीय समुद्री यातायात को सुविधाजनक बनाने के लिए कार्य करती है। तो किस संस्था की चर्चा हो रही है? अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन, इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन। और जैव शौचालय प्रणाली में अपशिष्ट पदार्थों को विखंडित कर उसे पानी और गैस में परिवर्तित कर देती है। अवायवीय जीवाणु जो है इसको परिवर्तित कर देते हैं। जैव शौचालय प्रणाली में पानी को टैंक में जमा कर उसे क्लोरीन की मदद से साफ कर दिया जाता है, जबकि गैस हो जाती है, गैस जो है वो बाष्पीकृत हो जाती है। भारत के कुछ भागों में पीने के पानी के जल में जो है प्रदूषक के रूप में पाए जाते हैं आर्सेनिक, फ्लूोराइड और यूरेनियम जो है पानी पीने के पानी में पाया जाता है कुछ भागों में। नॉक नी संलक्षण उत्पन्न होता है किससे? फ्लूोराइड के प्रदूषण के द्वारा। यद्यपि पानी में अल्प मात्रा में उपलब्ध होता है जो मसूड़ों और दांतों को संरक्षण प्रदान करता है, परंतु इसका अत्यधिक सांद्रण फ्लूरोसिस नामक रोग का कारण बनता है। अत्यधिक फ्लूराइड को ग्रहण करने वाले परिणामस्वरूप किसकी संभावना बढ़ जाती है? तो कूबड़ पीठ की संभावना बढ़ जाती है।
पैरों के मुड़ने का कारण होता है कि जिसे नॉक नी संलक्षण कहते हैं, तो उच्च फ्लोराइड का संग्रह करने से ये संभावना बढ़ जाती है। कैल्शियम पादप प्लवक की वृद्धि और उत्तरजीविता प्रतिरूप प्रतिकूल रूप से प्रभावित होती है। प्रवाल भित्ति की वृद्धि और उत्तरजीविता प्रतिकूल रूप से प्रभावित होती है। कुछ प्राणी जिनके डिंबक पादप प्लवक पादप प्लवकीय होते हैं कि उत्तरजीव की उत्तरजीविका प्रतिकूल रूप से प्रभावित होगी। तो किसकी चर्चा हो रही है? महासागरों के अम्लीकरण के कारण ये सारे के सारे जो है हो सकते हैं परिवर्तन। CO2 के लिए एक भंडार गृह की तरह कार्य करता है। कौन करता है ये कार्य? समुद्र। यूरो उत्सर्जन नियम उत्सर्जन के मानक हैं और ये एक वाहन से उत्सर्जन के लिए सीमा निर्धारित करने के पैकेज के प्रदर्शित करते हैं। इसके अंतर्गत आच्छादित है कौन? कार्बन मोनोऑक्साइड की चर्चा हो रही है। और किसकी? हाइड्रोकार्बन तथा नाइट्रोजन के ऑक्साइड। यूरोपीय देशों में वर्ष उन्नीस सौ बानवे में यूरो मानक बंद तथा वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में लागू कर दिया गया था। क्या लागू कर दिया गया था? यूरो मानक द्वितीय। वाहनों से निकलने वाले प्रदूषकों को नियंत्रित करने के लिए चरणबद्ध रूप से यूरो मानकों को भारत में क्रियान्वित करने की संस्तुति किसने की थी? तो ये समिति थी माशेलकर समिति। स्वच्छ अंतर स्वच्छ परिवहन पर अंतर्राष्ट्रीय परिषद ने भारत को इस बात की छूट दी कि वह वर्ष 2020 में यूरो पाँच के बदले अपना सकता है, सीधे यूरो छः अपना सकता है। आगे बढ़ते हैं कि बी एस फोर मानक भारत में लागू कर दिया गया था कब? एक अप्रैल 2017 में। बी एस सिक्स जो है लागू होने की निर्धारित तिथि एक अप्रैल 2020। यूरो टू यूरो सेकेंड मानकों को पूरा करने के लिए अति अल्प अति अल्प सल्फर डीजल में सल्फर की मात्रा कितनी हो जाएगी? तो ये मात्रा होनी चाहिए पॉइंट ज़ीरो फाइव परसेंट या इससे कम। यूरो नॉर्म्स स्वचालित वाहनों में एक गैस उत्सर्जन की मात्रा की सीमा निश्चित करते हैं। यह गैस कौन सी है? Carbon monoxide. हमारे देश के शहरों में वायु गुणवत्ता सूचकांक का परिकलन करने में साधारणतः वायुमंडलीय गैसों में विचार विचार में लिया जाता है किसको? कार्बन मोनोऑक्साइड को, नाइट्रोजन ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड को। भारत में आठ मुख्य प्रदूषकों के आधार पर बनाया जाता है वायु गुणवत्ता सूचकांक। यह क्वेश्चन करंट अफेयर का था तो इसको हम लोग स्किप कर देते हैं। सूचकांक की बात हो रही कि यह सूचकांक शहरी क्षेत्रों में वायु प्रदूषण का स्तर बताने के लिए एक संख्या, एक रंग, एक विवरण के रूप में कार्य करता है। उल्लेखनीय है कि इस पहल का आरंभ किया गया था स्वच्छ भारत अभियान के तहत। तो ये भी क्वेश्चन करंट अफेयर का है तो इसको भी स्किप कर दे रहे हैं। वाहनों में उत्सर्जित कार्बन मोनोऑक्साइड को कार्बन डाइऑक्साइड CO2 में परिवर्तित करने वाले उत्प्रेरक परिवर्तन को सिरेमिक डिस्क स्तरित होती है तो पैलेडियम के द्वारा।
तो कथन देखते हैं कि मृदा प्रदूषण औद्योगिक प्रदूषण की अपेक्षा अधिक खतरनाक होता है। और कारण देख लेते हैं कि किसके कारण ऐसा होता है। उर्वरक तथा कीटनाशक उर्वरक तथा जो कीटनाशक होते हैं ये भोजन की श्रृंखला में प्रवेश कर जाते हैं। तो ए तथा आर दोनों ही सही हैं और इसकी व्याख्या भी सही कर रहा है। कृषि मृदाएं पर्यावरण में निर्मुक्त करती हैं नाइट्रोजन के ऑक्साइड। उर्वरक, पीड़कनाशी, कीटनाशी और शाकनाशी मृदा के प्राकृतिक, भौतिक, रासायनिक और जैविक गुणों को नष्ट करके मृदा को बेकार कर देते हैं। रासायनिक उर्वरक नष्ट कर देते हैं मृदा के सूक्ष्म जीवों को। देखते हैं कि भारत के जिस महानगर में प्रतिदिन सर्वाधिक ठोस अपशिष्ट उत्पन्न होता है तो किसकी बात हो रही है? मुंबई एवं दिल्ली की। आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखते हैं कि कई घरेलू उत्पादों जैसे गद्दे हो गए, फर्नीचर की गद्दियां हो गई, में ब्रोमीन युक्त ज्वाला मंदकों का उपयोग किया जाता है। इनका उपयोग कुछ चिंता का विषय है, क्यों? क्योंकि उनमें क्या होता है कि उनमें पर्यावरण में निम्नीकरण के प्रति उच्च प्रतिरोधकता होती है और वे मनुष्यों और पशुओं में संचित हो सकते हैं। रासायनिक, जैविक तथा फोटोलिटिल फोटोलिटिक प्रक्रियाओं द्वारा पर्यावरण में निम्नीकरण के प्रति प्रतिरोधी कार्बनिक यौगिक को क्या कहते हैं? इसको कहते हैं पॉप्स, अर्थात जो चिरस्थायी कार्बनिक प्रदूषक। स्थायी जैव प्रदूषकों पर स्टॉकहोम अभिसमय द्वारा कुछ चिरस्थायी कार्बनिक प्रदूषकों की सूची में शामिल किया गया। किसको? ब्रोमीन युक्त ज्वाला मंदकों को। विभिन्न उत्पादों के विनिर्माण में उद्योग द्वारा प्रयुक्त होने वाले कुछ रासायनिक तत्वों के नैनोकणों के बारे में कुछ चिंता है। क्यों ये चिंता इसलिए है क्योंकि वे पर्यावरण में संचित हो सकते हैं तथा जल और मृदा को संदूषित कर सकते हैं। वे खाद्य श्रृंखलाओं में प्रविष्ट हो सकते हैं और वे मूल वे मुक्त मूलकों के उत्पादक उत्पादन को विमोचित कर सकते हैं। लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि विस्तारित उत्पाद दायित्व आरंभ किया गया था भारत में, तो ये जो है ई अपशिष्ट प्रबंधन हस्तन नियम 2011 के द्वारा इसको स्टार्ट किया गया था। तो हमारे प्रदूषण वाला जो चैप्टर था इसके सारे के वन लाइनर जो हम लोगों ने थे वो देख लिए। तो आज का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है और उम्मीद है वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसी तरीके के वीडियो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके और भी देख सकते हैं। तो फिर चलिए मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ में।